Jungle.
तो आज एक बात लिखो फटाफट बच्चों, लिक्विडेशन, लिक्विडेशन ऑफ कंपनीज। बेटा लिक्विडेशन ऑफ कंपनी, मुझे इसमें तीन बातें आपसे डिस्कस करनी है। Number one, B list contributories. Number two, statement of affairs and deficiency account. Number three, liquidator. Number three, liquidator final statement of account. Liquidator final statement of account. बच्चों ये तीन बातें हमें डिस्कस करनी है। तो आप ये मानकर चलो ये थ्री पार्ट्स में ये चैप्टर डिवाइडेड है, हमने तीन हिस्से बना लिए इस चैप्टर के, वन बाय वन हम डिस्कशन करेंगे। एक तरीके से मान लो ये यूनिट वन है, ये यूनिट टू है, ये यूनिट थ्री है, आप एक तरीके से ये मान लो। तो आज जो मैं डिस्कशन करने वाला हूं वो बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी का डिस्कशन है, और मैं चाह रहा हूं ये बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी आप लोग डिस्कस कर लो पूरा आज की आज। तो बेटा इन तीन बातों को करना है। अभी ये दो क्या है मैं आपसे डिस्कस नहीं कर रहा। तो हेडिंग लगाओ अपना यूनिट वन, एक तरीके से यूनिट बोल दिया, ये इसी के पार्ट है। आप हेडिंग लगाओ unit one B list contributories. तो हम लोग हेडिंग लगाएंगे यूनिट वन, यूनिट बोल दो, पार्ट बोलो, जो भी लिखना है आपको लिख लो। One B list contributories, B list contributories, type of contributory, type of contributory, A list, B list, type of contributory, A list, B list, present member, present members of company, present member of company, share transfer by shareholder, share transfer by shareholder within 12 months from date of liquidation. बेटा लिखो प्राइमरी लायबिलिटी और लिखो सेकेंडरी लायबिलिटी, और लिख लिया तो बेटा डन का मैसेज डालो, फिर मैं आगे का डिस्कशन करता हूं। डन, ठीक है बच्चों। बेटा तीन पॉइंट्स हमें डिस्कस करने थे, तो तीन में से मैंने आपके दो तो अवॉइड कर दिए, बाद में बात करेंगे, वो दो अलग बात है। हम एक बात कर रहे हैं बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी। तो बेटा कॉन्ट्रीब्यूटरी का पहले मैं मतलब बता देता हूं। कॉन्ट्रीब्यूटरी मींस शेयर होल्डर्स। सारे बच्चे अपने दिमाग में क्लियर करो, कॉन्ट्रीब्यूटरी मींस शेयर होल्डर्स। सर तो फिर शेयर होल्डर ही बोलो ना, फिर कॉन्ट्रीब्यूटरी बोली क्यों रहे हो आप? बेटा जब तक कंपनी गोइंग कंसर्न में है तो वो शेयर होल्डर्स कहलाते हैं। लास्ट में कॉन्ट्रीब्यूटरी हम डिफाइन करते हैं। There are two type of contributory, यानी कॉन्ट्रीब्यूटरी की बात चल रही है, इट मींस आप ये मान के चलो लिक्विडेशन आ गया।
Type of contributory, A list contributory और बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी। ये ए लिस्ट बेटा टॉपिक का नाम ही लिक्विडेशन है, तो मैं लिक्विडेशन पर कॉन्ट्रीब्यूटरी का क्लासिफिकेशन आपको बता रहा हूं। दो तरह का, ए लिस्ट और बी। ए लिस्ट कौन, टेक्निकल नेम है ए लिस्ट, बाकी in simple word we can say present members of company, जो कंपनी के आज शेयर होल्डर हैं वो क्या कहलाएंगे, ए लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी। ठीक है, बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी कौन कहलाएंगे, आज डेट ऑफ लिक्विडेशन है, आज से ठीक 12 महीने के अंदर, यानी ठीक पहले विद इन 12 मंथ किसी ने अगर कंपनी के शेयर ट्रांसफर किए हैं from the date of liquidation, date of liquidation before 12 month में किसी ने कंपनी के शेयर ट्रांसफर किए हैं तो वो कहलाएगा बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी। सर ये आपने बताया ही क्यों ए लिस्ट और बी लिस्ट? बेटा primary liability at the time of liquidation, primary liability किसकी होती है, ए लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी की। अगर ए लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी पे नहीं कर पाएंगे तो फिर सेकेंडरी लायबिलिटी निकल कर आएगी अकॉर्डिंग टू लॉ, किसकी, बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी की। बच्चों ये मतलब समझ में आया क्या, ए लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी किसे कहोगे और बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी किसे कहोगे? एक बात, कब कहोगे, लिक्विडेशन पर। क्यों कहेंगे? क्योंकि इनकी लायबिलिटी प्राइमरी होती है और इनकी लायबिलिटी सेकेंडरी होती है। यहां तक की बात समझ में आई तो यस करो, फिर मैं आगे का डिस्कशन स्टार्ट करूं। यहां तक तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, नो, क्लियर। चलो एक बार रिपीट, अर्पित, अरे यार आगे फ्लो ही नहीं बनने थे नालायक को, रिपीट कर दो, पूछ लिया तो रिपीट कर दो बेटा, दोबारा सुन लो। यस अर्पित बेटा दोबारा सुनो, बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी क्या है, मैं उसको डिफाइन कर रहा था, तो मैं आ गया टाइप ऑफ कॉन्ट्रीब्यूटरी, यानी लिक्विडेशन के समय दो तरह के कॉन्ट्रीब्यूटरी कहलाएंगे। कॉन्ट्रीब्यूटरी मींस शेयर होल्डर्स, ठीक है, एक ए लिस्ट और एक बी लिस्ट। बेटा मैंने मतलब समझाया बस, ए लिस्ट किसे कहते हैं, प्रेजेंट मेंबर, यानी जो डेट ऑफ लिक्विडेशन पर कंपनी के मेंबर होंगे, यानी शेयर होल्डर होंगे। बी लिस्ट किसे कहते हैं, जो कंपनी के डेट ऑफ लिक्विडेशन से ठीक पहले 12 महीने में अपने शेयर बेच चुके किसी को, उनको हम बी लिस्ट कहते हैं। इनकी प्राइमरी लायबिलिटी होती है, इनकी सेकेंडरी लायबिलिटी होती है। खाली ये ज्यादा फील मत लेकर आओ, फील थोड़ी देर में आ जाएगा। यहां तक की बात क्लियर है बेटा अर्पित? ये समझ में आया ना, ए लिस्ट किसे कहेंगे और बी लिस्ट कहेंगे किसे? मैंने यहां पर लिखवा दिया प्रेजेंट मेंबर और जिन्होंने लास्ट 12 मंथ में शेयर ट्रांसफर की। अभी थोड़ी देर में और क्लियरिटी आएगी। आप क्या फील करना चाह रहे हो कि ये ए लिस्ट क्यों बोला बी लिस्ट, मैं उनकी बात ही नहीं कर रहा, वो थोड़ी देर में अपने आप पता चल जाएगा। मैं तो बोल रहा हूं इनको ये कहते हैं, इसको ये कहते हैं, बस। इनकी प्राइमरी लाइबिलिटी, इनकी सेकेंडरी लाइबिलिटी। अब ये है क्या वो डिस्कस करते हैं।
चलो अब आते हैं, ये लिखा क्या, इसका Proper एक्सप्लेनेशन। वो तो टेक्निकल मीनिंग मैंने आपको बता दिया, प्रॉपरली मैं बताता हूं वो है क्या बच्चों। चलो लिक्विडेशन, आप कॉपी पेन रख दो सामने देखो, लिक्विडेशन की बात करते हैं। लिक्विडेशन पर मुझे, मैं आपको एक सिंपल सी बात बोलता हूं, क्या होगा भाई, कंपनी लिक्विडेशन हो गई, क्या होगा? कंपनी अपनी असेट सेल करेगी, सबको पता है सर, सिंपल सी बात है, असेट सेल करेगी। बेटा क्या करेगी? लाइबिलिटीज पे करेगी, बिल्कुल ठीक है, लाइबिलिटीज पे करेगी। पैसा बच जाएगा तो फिर किसका पेमेंट होगा साहब? शेयर होल्डर्स का पेमेंट होगा। अब वो चाहे इक्विटी हो प्रेफरेंस हो, मैटर नहीं करता, शेयर होल्डर्स का पेमेंट होगा, शेयर होल्डर्स का पेमेंट होगा। क्लियर है, सबको पता है। लेकिन बेटा हम बात कर रहे हैं असेट सेल करी, मान लो फॉर एग्जांपल हंड्रेड रुपी की, लाइबिलिटी है एक सौ पचास रुपए, लाइबिलिटी है वन फिफ्टी रुपी, तो बेटा किसका नंबर नहीं आना? शेयर होल्डर का तो नंबर ही नहीं आना, तो पिक्चर से ही बाहर करो, क्योंकि असेट जब कम बिकी है, हंड्रेड रुपी की बिकी है, लाइबिलिटी आपकी पूरी पे नहीं हो पा रही, तो इनका तो नंबर ही नहीं आना, तो पिक्चर से बाहर करो। तो अब बताओ बेटा लाइबिलिटी होल्डर का कितना डूब गया? पचास रुपए। तो सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे, at the time of liquidation होता क्या है, कंपनी अपनी असेट सेल करती है। बेटा कंपनी के पास पैसा कहां से आ सकता है? असेट बेचने से आ सकता है। और क्या करेगी, उसे लाइबिलिटी पे करेगी, बच जाएगा तो मेंबर्स का नंबर आएगा, अदरवाइज नंबर नहीं आएगा। मैंने कहा पैसा है ही नहीं सफिशिएंट। तो बेटा कोई दूसरी सोर्स बता सकते हो क्या, कहीं और से भी पैसा आ सकता है कंपनी के पास? क्योंकि लाइबिलिटी पे नहीं हो पा रही, तो कंपनी फिर सारे रिसोर्सेज छांटेगी, कहीं और से भी पैसा आ सकता है। कोई बेटा बता सकता है दूसरा रिसोर्स क्या हो सकता है? कहीं और से भी पैसा आने के चांसेस बनते हैं क्या? कोई भी आइडिया बेटा? Ujjwal, Arpit, Deepesh, Vinita, Aryan, share which is not very good, cancelled amount of the बेटा आर्यन आप तो पता नहीं अनकॉल्ड अमाउंट, हाँ हाँ अनकॉल्ड, मैं कैंसल्ड पड़ गया, सॉरी बेटा। Ujjwal, share which is not, बेटा वेरी गुड उज्जवल, बिल्कुल परफेक्ट लैंग्वेज में लिखा है, नॉट फ्री। अब बेटा ध्यान से सुनना, सारे बच्चों को जवाब देना चाहिए था, लेकिन एक दो बच्चों ने एफर्ट किया, दो बच्चों ने बिल्कुल सही लिखा, एक ने बिल्कुल टेक्निकली करेक्ट लिखा। देखो बेटा शेयर होल्डर्स, बेटा दूसरा रिसोर्स है ही क्या, शेयर होल्डर्स, ज्यादा सोचना ही क्या, शेयर होल्डर्स। और वो भी बेटा कब, जब ये पार्टली पेड अप हो, जब ये पार्टली पेड अप हो।
आ गई बात समझ में? बेटा अगर ये फुली पेड अप हैं तो आप कहीं से, मैं कंपनी को बंद करने गया, मैं लिक्विडेटर हूं, मुझे लाइबिलिटी पे करनी है, लाइबिलिटी पे करने के लिए भाई मैं घर से पैसा थोड़ी लाऊंगा, मैंने कंपनी की एसेट बेच दी, कंपनी की एसेट बिक गई लेकिन लाइबिलिटी सेटल नहीं हो पाई, तो मेंबर्स को तो हटाओ ना, उनको तो हटाओ, ओनर को, उनका तो कोई मतलब ही नहीं, जब लाइबिलिटी पे नहीं हो रही तो उनका तो पूरा डूबेगा। तो लॉ बोलता है कि भाई इनका पेमेंट आप चेक करो, इनको ये बोलोगे तुम्हारा पैसा डूबा, कब बोलोगे? जब कोई भी पॉसिबिलिटी दिखाई ना दे आने की। तो बेटा अब जब असेट बिक गई तो मैंने किसकी तरफ झांका? शेयर होल्डर की तरफ। लेकिन शेयर होल्डर क्या निकले बेटा? Fully paid up. Share holder क्या निकले? Fully paid up. तो फिर मैं इनकी तरफ देखूंगा ही नहीं, हटाओ, क्योंकि फुली पेड अप है तो पैसा आ ही नहीं सकता। तो मैं इनको बोलूंगा भाई तुम्हारे पचास रुपए डूब गए, ऐसा करो अब जाओ, यहां पर खड़े रहने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर शेयर बेटा पार्टली पेड अप है, पार्टली पेड अप है, partly paid up equity share, ध्यान रखना प्रेफरेंस शेयर पार्टली नहीं होगा, वो तो फुली पेड अप हो चुका होता है, रिडम्पशन पहले ही हो चुका होता है। हम यहाँ इक्विटी की, जब मैं कॉन्ट्रीब्यूटरी की बात कर रहा हूं ना बेटा, तो ये केवल इक्विटी की बात चल रही है, यहाँ पर प्रेफरेंस इसमें इन्वॉल्व नहीं है बेटा। ये partly paid up equity share है, तो लिक्विडेटर क्या बोल रहा है? रुको रुको, तुम्हारा अभी नुकसान नहीं है, तुम सौ रुपए तो ये लो, अभी मैं एक पॉसिबिलिटी और दिख रही है, मैं इन इक्विटी शेयर होल्डर से पैसा ला सकता हूं, मैं इनसे भी पैसा ला सकता हूं। मान लो share ten rupee paid up, ten rupee called up था और सेवन रुपी पेड अप था, तो अभी पर शेयर ये बोल रहा तीन रुपए और आ सकते हैं, यानी अभी आपको इसमें से कुछ और भी पे हो सकता है, रुको। <clears throat> तो लिक्विडेटर किसके पास जाएगा? इक्विटी शेयर होल्डर के पास जाएगा पैसा लेने। और बेटा लिक्विडेशन पे जब वो इक्विटी शेयर होल्डर के पास जाता है तो बेटा वो क्या कहलाते हैं? उनको फिर हम कॉन्ट्रीब्यूटरी बोलते हैं, जो कंट्रीब्यूट करेंगे, जो अब at the time of liquidation जो कंट्रीब्यूट करेंगे, जो पैसा देंगे, उनको फिर शेयर होल्डर नहीं कॉन्ट्रीब्यूटरी बोलेंगे हम। बात समझ में आई बच्चों यहां तक? अब दो तरह के कॉन्ट्रीब्यूटरी होंगे, एक ए लिस्ट, बताओ सबसे पहले मैं किसके पास जाऊंगा? जो आज डेट ऑफ लिक्विडेशन पर, मैं मान लो लिक्विडेटर हूं, मैं पैसा लेने जा रहा हूं, भाई पैसा दो, असेट बिक गई लेकिन पेमेंट नहीं हो पाया, तो मैं आज जो जो शेयर होल्डर हैं रजिस्टर में, कंपनी के रजिस्टर में जो मेंबर बने हुए हैं, मैं उनके पास जाऊंगा और उनको हम बोलते हैं A list contributory, present member of the company, जिनकी कंपनी की प्राइमरी लाइबिलिटी बनती है, प्राइमरी लाइबिलिटी बनती है, क्योंकि यही लोग पैसा देंगे। अब बताओ मुझे बच्चों, सबका क्लियर हुआ या नहीं हुआ? यहां तक ये बात समझ में आ गई? इस बी को मत जोड़ना, ए यहां तक की बात समझ में आ गई? यस, सारे बच्चे बेटा अप्रिशिएट करो, फिर आगे बढ़ेंगे।
ठीक है, यहां तक की बात सर क्लियर है। अब एक बात और जोड़ता हूं बेटा इसमें, अब ध्यान से सुनना। मैं लिक्विडेटर लिक, मैं क्यों गया वो मैंने बैकग्राउंड बना दिया, क्योंकि बैकग्राउंड से ही आपको थीम पकड़ में आता है, अदरवाइज पकड़ में नहीं आता। बेटा मैं इनके पास गया, क्यों गया मैंने रीजन बता दिया, क्योंकि लाइबिलिटी पूरी असेट से सेटल नहीं हो पाई। एक चीज ध्यान रखना बेटा, मैं गया इनके पास, एक एक के घर गया, जितने भी प्रेजेंट मेंबर हैं, ये सारे के सारे क्या निकले, ये सारे के सारे भिखारी निकले, सारे के सारे भिखारी, किसी के पास पैसा ही नहीं है। मैं बोल रहा हूं सब तुम्हारी प्राइमरी लाइबिलिटी है, तीन रुपए पर शेयर देना है, क्योंकि लाइबिलिटी होल्डर बैठे और तुम लोग रिस्क बेयरर, मैक्सिमम रिस्क तुम्हारा है। लाइबिलिटी होल्डर का तब तक पैसा नहीं डूबेगा जब तक तुम्हें नुकसान नहीं होगा, तुम्हारा शेयर फुली पेड अप हो जाएगा तो बात अलग है। ये सारे के सारे भिखारी। अब मैं परेशान यार ऐसा कैसे हुआ, एक भी आदमी सॉल्वेंट नहीं है, सारे के सारे इंसॉल्वेंट है। तो अब समझो बच्चों बातों को, होता क्या है प्रैक्टिकली, कंपनी बंद हो रही है। अब देखो वो जो ए लिस्ट वो जो मैंने लिखवाया है ना आपको, वो धीरे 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 लास्ट तक आके बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। कंपनी लिक्विडेशन में गई बेटा, बट ऑब्वियस है कंपनी लिक्विडेशन में गई तो कंपनी क्या फेस कर रही होगी, लॉसेस फेस कर रही होगी। तो कंपनी की असेट्स उसकी लाइबिलिटी को पे करने में कैपेबल नहीं होगी। असेट्स ग्रेटर देन लाइबिलिटी, मैं लाइबिलिटी का मतलब या अदर देन शेयर होल्डर से बात कर रहा हूं, शेयर होल्डर की बात नहीं कर रहा। यहां पर लाइबिलिटी ज्यादा है और असेट कम है, तो हमने असेट सारी सेल कर दी, सारी सेल कर दी। अब हम गए कॉन्ट्रीब्यूटरीज के पास, कॉन्ट्रीब्यूटरीज के पास, क्योंकि इस कंपनी के शेयर बेटा क्या है, पार्टली पेड अप है। अगर फुली पेड अप होंगे तो हम जाएंगे ही नहीं उनके पास, फिर तो मतलब ही नहीं, फिर इनको बोल देंगे डूब गया तुम्हारा सारा का सारा। हम गए कॉन्ट्रीब्यूटरीज के पास, और किन के पास जाओगे आप, ए लिस्ट के पास। ए लिस्ट कौन होते हैं, जो आज कंपनी के रजिस्टर्ड मेंबर है, रजिस्टर्ड पर्सन है, वो ए लिस्ट कहलाते हैं। मैं इनके पास गया, मैंने कहा भाई पैसा दो आपका, क्योंकि हमें लाइबिलिटी पे करनी है। और ये बेटा सारे के सारे क्या निकले, भिखारी। ऐसा कैसे हो गया सर, ये सारे के सारे भिखारी, यानी सारे के सारे इंसॉल्वेंट। अब आप कहानी सुनना, जैसे ही लिक्विडेटर इनका गला पकड़ता है, ये तो बोलते हैं सब अब तो कुछ है ही नहीं हमारे पास, तो ऐसा कैसे हो गया सब ऐसे के ऐसे। और आगे चलते बेटा, लिक्विडेशन तो आज हुआ, यहां गई कंपनी लिक्विडेशन। लिक्विडेशन से पहले की बात करते हैं, पहले की बात। मान लो किसी राम के पास शेयर थे कंपनी के, दस हजार शेयर थे, किसी राम के पास कंपनी के दस हजार शेयर थे या एक हजार शेयर थे, at the rate of rupees hundred each, seventy paid up, सत्तर रुपए, यानी ये कंपनी को ऑलरेडी कितना दे चुके थे, सेवेंटी थाउजेंड ऑलरेडी पेड, ये पे कर चुके थे और इनको उम्मीद थी कंपनी के शेयर का भाव बढ़ेगा, मुझे डिविडेंड मिलता रहेगा और कभी शेयर बेचकर मैं निकल जाऊंगा। <clears throat> आज लिक्विडेशन नहीं हुआ कंपनी का, तो बेटा मिस्टर राम जो इन्वेस्टर है, बताओ क्या करेगा? कंपनी की मॉनिटरिंग तो करता ही होगा कि कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है या नहीं कर रही है। बेटा राम को आइडिया लग गया, यार ये कंपनी तो गड़बड़ हो गई, मैंने गलत जगह इन्वेस्ट कर दिया। समझना मेरी बात को, मैं वहां तक पहुंचू उससे पहले आपको पूरा बैकग्राउंड दे रहा हूं। उसको आइडिया लग गया कि साहब मुझसे गड़बड़ हो गई, गलत जगह इन्वेस्टमेंट हो गया, मेरे सत्तर हजार तो गए सो गए, वो कोई टेंशन का पॉइंट नहीं है, अब गया डूब गया तो डूब गया। टेंशन पता है मुझे किस बात की है, ये कंपनी बहुत जल्दी लिक्विडेशन में जाने वाली है। बेटा अभी लिक्विडेशन हुआ नहीं है, इस राम को पता ही नहीं है, लिक्विडेशन तो यहां कहीं होगा, राम को तो पता ही नहीं है। राम तो यही सोच रहा है इस पॉइंट पर कि ये कंपनी लिक्विडेशन में जाने वाली है, तो सत्तर डूब गया उसका टेंशन नहीं है। लेकिन मुझे साफ दिख रहा है ये एक लॉस मेकिंग कंपनी है जिसकी लाइबिलिटी ज्यादा है, असेट कम है। तो जब ये लिक्विडेशन में जाएगी तो असेट बेचेगी, असेट बेचेगी, लाइबिलिटी पे नहीं कर पाएगी, और लाइबिलिटी पे नहीं कर पाएगी तो लिक्विडेटर किसके पास आएगा? प्रेजेंट मेंबर हमारे पास आएगा, क्योंकि हम इसके मेंबर हैं। बेटा मेंबर यहां, यहां तो यही था ना, ये यही वो फील ले कर पा रहा था जो यहां पर होने वाला था। ये बोला मैं तो कंपनी का ए लिस्ट कंट्रीब्यूटरी हूं, क्योंकि मेंबर मैं आज हूं, अगर मैंने शेयर नहीं बेचा तो इस दिन भी शेयर मेरे पास होगा, तो मैं ही इसका मेंबर बना रहूंगा, शेयर होल्डर बना रहूंगा। तो मुझे हर शेयर पर वो थर्टी रुपी थर्टी थाउजेंड और मांगने आ जाएगा। तो ये तो मेरा डूब गया, तो चलो इसकी तो बात छोड़ो, ये और जाएगा हाथ से। तो बेटा अब ये क्या करता है, ये मार्केट में बायर ढूंढता है, ये मार्केट जाता है, बोला नहीं नहीं मुझे है ना इस कंपनी के शेयर नहीं चाहिए। ये मार्केट जाता है बेटा, मार्केट में ढूंढता है और मार्केट में शेयर बेचने की कोशिश करता है, शेयर बेचने की, शेयर सेल करने की कोशिश करता है। मुझे बताओ बच्चों, क्या मार्केट में इसका शेयर बिक जाएगा? ये सस्ते में बेच रहा है, सत्तर रुपए का शेयर है, ये तो सस्ते में बेच रहा है, ये बोल रहा है सात रुपए में शेयर ले लो मेरा। बताओ बच्चों बिक जाएगा क्या? अगर आप मेरी बात समझ पाए तो बताओ। यस सर, ये सात रुपए में क्यों नहीं बिकेगा सर? फ्री में भी कोई नहीं लेगा। उज्जवल, ये हुई ना बात। नो सर। अरे उज्जवल तू कहीं रिपीट तो नहीं कर रहा? तेरे बिल्कुल वर्ड परफेक्ट कैसे होते हैं नालायक। उज्जवल फर्स्ट टाइम है ना? अच्छा जी आई फोर, अच्छा पहले पढ़ा हुआ क्या बेटा टॉपिक?
उज्जवल जल्दी थोड़ा बहुत, क्योंकि तेरे बिल्कुल टेक्निकल आंसर आ रहे हैं इसलिए डाउट हुआ मुझे। सर रियल में पार्टली पेड अप शेयर होते हैं क्या? नहीं नहीं बेटा, ये कॉन्सेप्ट देखो, फुली पेड अप शेयर होता है, लेकिन कॉन्सेप्ट तो देखो वहां पर आपको करना क्या है, फुली पेड अप में तो दिमाग ही नहीं लगाना। तो बेटा थीम पार्टली पेड अप लॉ तो मना नहीं करता ना, तो चीजें तो क्या होंगी, आपको लॉ के अकॉर्डिंगली कॉम्प्लिकेटेड चीजें, चीजें सिखाई जा रही है। प्रैक्टिकल में तो उसे वो फुली पेड अप करके इजी रखते हैं, और फुली पेड अप होता है तो बिल इसका कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं आता। लेकिन लॉ में कॉन्सेप्ट है, लॉ में पार्टली पेड अप के कम अधिकार दे रखे हैं, कंपनी यूज करे या नहीं करे फर्क नहीं पड़ता। कंपनी ने यूज कर लिया तो आप बोलो साहब हमें तो पता ही नहीं कॉन्ट्रीब्यूटरी क्या होता है। बेटा बात समझ में आई? तो ये लॉ परमिशन देता है, तो दैट्स वाई आपको फुली पेड अप में ये कॉन्सेप्ट आते ही नहीं है, लेकिन पार्टली पेड अप की परमिशन है तो पढ़ना तो आपको पार्टली पेड अप का भी कॉन्सेप्ट पड़ेगा ही पड़ेगा, क्योंकि लॉ परमिशन देता है, कंपनी उसको यूज करे ना करे वो एक अलग इशू। ठीक है, चलो इधर आओ अर्पित बेटा, क्लियर? वरना ये कॉन्सेप्ट ही मिस हो जाएंगे अगर हम बहुत से कॉन्सेप्ट निकल जाएंगे अगर हम फुली पेड अप पे आके टिक गए तो। देखो बेटा अब यहां पर आ जाओ, मार्केट में शेयर बिकेगा ही नहीं, कोई बेटा फ्री में भी नहीं लेगा इन शेयर्स को। मैंने मार्केट का ध्यान रखना, मार्केट में आप ही समझदार थोड़ी हो, ओपन मार्केट में जो इन्वेस्टर है वो भी तो कंपनी को समझता है। वो पहले आप कहीं पैसा लगाओगे, आप इन्वेस्टर हो, आप कहीं पैसा लगाओगे तो बताओ कंपनी को समझोगे या नहीं समझोगे कि भाई ये कंपनी एक्चुअल में है भी या नहीं उस लायक। तो जैसे ही आपको पता चलेगा, थोड़ा सा स्टडी करोगे तो आपको पता चलेगा कंपनी तो लॉस मेकिंग है, हो सकता है ये नुकसान में चला जाए। कोई मिस्टर राम ही थोड़ी समझता है सारी बातें, मार्केट में तो हर आदमी समझता है बेटा इन चीजों को। तो ये मार्केट में शेयर नहीं बिकते, ऐसी कंपनीज के शेयर मार्केट में नहीं बिकेंगे जो लिक्विडेशन में, और कोई बेवकूफ मिल जाए तो बात अलग है, वरना एक अच्छा इन्वेस्टर कभी नहीं खरीदेगा, और मार्केट में मोस्टली इन्वेस्टर ही खरीदते हैं ऐसी चीजें। अब बेटा राम क्या कर रहा है, राम किसी ऐसे आदमी को ढूंढ रहा है जिसका कोई लेना देना नहीं। अपने नौकर को बुलाया, बोला ये ले, या किसी ऐसे आदमी को बुलाया जिसका कोई अता पता ही नहीं, ले मैं तेरे को सारे शेयर ट्रांसफर करता हूं, मैं तुझे एक कंपनी के एक हजार शेयर देता हूं जिनका सत्तर रुपए का आज पेड अप कैपिटल है, मैंने इन्हें सत्तर हजार में खरीदा था, जा मस्त हो जा, ले इन शेयर को। इस आदमी को शेयर, किसको? एक गरीब आदमी को बेचारे जिसके पास कुछ लेना देना नहीं, क्योंकि मार्केट में तो लोग खरीद ही नहीं रहे, ये कुछ समझता ही नहीं है, इसको पकड़ा दिए शेयर। ये कंपनी का मेंबर बन गया। यहां पर धीरे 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 यहां कंपनी लिक्विडेशन में चली गई। ये बेचारा बिल्कुल गरीब आदमी, ये खुश हो रहा है कि भाई मेरे पास थोड़ा बहुत तो प्रॉपर्टी बनी है, मैंने जीवन में कुछ नहीं किया, लेकिन एक भले आदमी ने मुझे शेयर दे दिया, नाम भी राम था तो विश्वास कर लिया इसने, भले आदमी ने मुझे शेयर दे दिया तो ठीक है, कभी जरूरत पड़ेगी तो अपन देखेंगे, इसको बेच पाएंगे। आज कंपनी लिक्विडेशन में चली गई, असेट्स बिकी, लाइबिलिटी पे नहीं हो पाई, लिक्विडेटर इनके घर आया, लिक्विडेटर बोला भाई साहब ऐसा करो, एक हजार शेयर्स के मालिक हो आप, क्योंकि प्रेजेंट मेंबर कौन है आज? आज राम नहीं है, प्रेजेंट मेंबर ए है। आप एक हजार शेयर के मालिक हो, थर्टी रुपी पर शेयर निकालो फटाफट। ये बेचारा गरीब आदमी एक्स, एक्स क्या बोल रहा भाई साहब मुझे शायद ढंग से सुना ही नहीं दिया, आप तीस हजार रुपए देने आए होंगे मेरे शेयर के बदले में, मैं मालिक हूं इन शेयर का, मुझे तीस हजार देने आए होंगे। वो बोल रहा है नहीं नहीं भाई साहब आपने गलत सुना है, मैं तीस हजार देने नहीं आया कोई डिविडेंड विविडेंड के, मैं तो तीस हजार मांगने आया हूं पार्टली पेड अप के। वो बोल रहा है क्या तीस हजार? बोला हाँ। बोला मुझे तो राम ने कहा था आप सत्तर हजार के शेयर के मालिक हो, इन फ्यूचर बेनिफिट होगा। तो बोला साहब कलयुग चल रहा है, राम भी रावण जैसे काम कर रहे हैं, आपको टिका गया कोई गलत गलत चीज, यहां लिक्विडेशन में आ गई, असेट से लाइबिलिटी पे नहीं हो पा रही, आप प्रेजेंट मेंबर हो, अगर लाइबिलिटी पे नहीं होगी तो लॉ बोलता है जो प्रेजेंट मेंबर हैं, जो कंपनी के आज मालिक हैं, उनके पास जाओ। ये बोलता भाई साहब मेरे पास तो पैसा है नहीं, मुझे तो एक आदमी बेवकूफ बना गया। तो लिक्विडेटर बोलता है मैं तुम्हारे सारे बैंक अकाउंट, तुम्हारी सारी प्रॉपर्टी सीज करता हूं और मैं तुमसे ये तीस हजार रुपए वसूल करके ही जाऊंगा। मिस्टर एक्स क्या बोलता है, कर ले भाई सीज, कहीं कहीं मेरी कोई प्रॉपर्टी, कहीं कोई बैंक अकाउंट मिल जाए तो मुझे भी बता जाना कि तेरा यहाँ यहाँ बैंक अकाउंट मैंने सीज किया है। आ रही है बात समझ में? अरे बेचारा गरीब आदमी को टिका कर चला गया राम, कुछ है ही नहीं, ये तो मस्त हो गए घूम रहा है। बोला अगर कहीं मिल जाए तो बता जाना मुझे भी, मैं तेरे को दे दूंगा तीस हजार रुपए। लिक्विडेटर को बात समझ में नहीं आई कि ऐसा क्या हुआ कि मैं जिन जिन के, ये राम ने थोड़ी दिमाग लगाया होगा, सबने दिमाग लगाया होगा जितने भी हैं, तो इसको ये बात समझ में नहीं आई मैं जिन जिन के पास जा रहा हूं, जिन जिन के पास जा रहा हूं, वो सारे के सारे भिखारी कैसे मिल रहे हैं मुझे। बेटा फिर लॉ को समझ में आया कि ये जो लोग थे ये भांप गए थे कंपनी लिक्विडेशन में जा रही है, और कंपनी लिक्विडेशन में जाएगी तो कंपनी अपनी लाइबिलिटी पे नहीं कर पाएगी। अगर आप fully paid up share holder हो तो आपको दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है, लेकिन पार्टली पेड अप शेयर हो तो दिमाग लगाया इन लोगों ने, और इन्होंने अपने शेयर किसको ट्रांसफर कर दिए, कुछ गरीब लोगों को ट्रांसफर कर दिए जिनके पास कुछ लेना देना ही नहीं था। तो एंड में बेटा इनसे पैसा ही नहीं रिकवर हुआ, एंड में इन लोगों से कोई पैसा रिकवर नहीं हुआ। भाई प्राइमरी लाइबिलिटी तो यही थी ना, प्राइमरी लाइबिलिटी तो यही इन्हीं की थी। आप बोलो सर कुछ लोगों को इन्होंने मार्केट में बेवकूफ बना दिया जो अच्छे पैसे वाले लोग थे, तो बेटा उनसे तो वो लिक्विडेटर पैसा वसूल कर ले जाएगा। अगर ये लोग बेवकूफ बनाने में सफल हो गए, राम ने अगर किसी को अच्छे आदमी को बेवकूफ बना दिया तो लिक्विडेटर पैसा वसूल कर लेगा, क्योंकि प्राइमरी लाइबिलिटी तो इन्हीं की है। लेकिन मोस्टली ये भिखारी मिलते हैं, यानी इनके पास कुछ नहीं होता। तो फिर बचाओ बच्चों, फिर लॉ कानून किसको पकड़ेगा?
फिर कानून पकड़ेगा बी लिस्ट। कौन होते हैं बी लिस्ट? बच्चों बी लिस्ट वो होते हैं जो शेयर ट्रांसफर करते हैं डेट ऑफ लिक्विडेशन से 12 महीने के पहले, बिफोर 12 मंथ। इनकी सेकेंडरी लायबिलिटी होती है, क्योंकि लॉ को भी बात समझ में आ गई कि ये लोग डेढ़ होशियार बन गए, इन्होंने दिमाग लगाया और दिमाग लगा के किसी गरीब आदमी को फंसा दिया, तो लॉ ने फिर इनको भी लपेटे में ले लिया। 12 महीने का ड्यूरेशन इसलिए रखा गया कि बेटा 12 महीने से पहले एक बहुत लंबा समय होता है, इतनी जल्दी कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। 12 महीने से पहले किसी ने शेयर बेचा तो उसने जेन्युइनली बेचा होगा, दिमाग लगा कर नहीं बेचा होगा। इन लोगों ने क्योंकि कंपनी जैसे जैसे नजदीक आई लिक्विडेशन के, इनको आइडिया लग गया और ये बेचकर निकल गए 2 3 4 महीने पहले ही। तो लोगों को समझ में आया कि थोड़ा नजदीक लिक्विडेशन से थोड़ा पहले आइडिया लग जाता है लोगों को कंपनी की हरकत से कि कंपनी ऐसी हो रही है, लिक्विडेशन में जाने वाली है। तो इन लोगों ने आइडिया लगाया तो इनको भी पकड़ा जाएगा और ये कंपनी की लायबिलिटी पे करेंगे अगर ये नहीं कर पाए तो। बेटा ये पूरा कॉन्सेप्ट था, बात समझ में आई सारे बच्चों को? अब तो क्लियर हुआ बच्चों बिल्कुल अच्छी तरह से ये ए लिस्ट और बी लिस्ट कब इन्वॉल्व होते हैं और क्यों इन्वॉल्व होते हैं। रोहित वेरी गुड बेटा, तो सबको समझ में आया कि ये क्यों इन्वॉल्व होते हैं। <clears throat> सर ए लिस्ट क्या होता है, बी लिस्ट क्या होता है, ये बेटा एक चीज दिमाग में रखो, बी लिस्ट एक कंडीशन कब इन्वॉल्व होगा, at the time of liquidation. दूसरी कंडीशन जब शेयर पार्टली पेड अप होगा। तीसरी कंडीशन जब विद इन 12 मंथ इन्होंने शेयर ट्रांसफर किए होंगे। 12 महीने से पहले किसी ने ट्रांसफर कर दिए तो वो यहां पर कंसिडर नहीं किया जाएगा। ठीक है, ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट था जिस पर आपका 5 से 8 नंबर का क्वेश्चन आता रहता है। मैं ये नहीं कहूंगा बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली आता है, लेकिन आता रहता है। तो हमें पहले मैंने इसी छोटे से कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन उठा लिया, फिर क्योंकि बाकी दो जो पोर्शन है वो थोड़े बड़े बड़े हैं, तो हम लोग एक तो इस बोर्ड पर स्पीड ही नहीं बनती ढंग से, इस पर एक क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। एक क्वेश्चन क्या है, किस तरह का एग्जाम में आता है। ये तो बेटा कॉन्सेप्ट था पूरा का पूरा। बेटा सारे बच्चे ओपन कर लो, पेज नंबर है 7.17, पेज नंबर है 7.17, पेज नंबर 7.17 पर ये बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी, यही मैंने आपको समझाया है तो कोई जरूरत है नहीं। ये एग्जाम्पल नंबर 3 बेटा, एग्जाम्पल नंबर 3 क्या लिखा हुआ है सारे बच्चे देखो। In a liquidation which commenced on 2nd April 2012, certain creditors could not receive payment out of realization of assets. बेटा साफ लिखा हुआ है, certain creditor could not received payment out of realization of asset, realization of asset and out of the contribution from A list contributories. मुझे लगता है बच्चों को क्लियर हो गया होगा। वो बोल रहा है कुछ क्रेडिटर के पेमेंट्स बाकी हैं, असेट के रियलाइजेशन से भी पे नहीं हो पाए, और किससे पे नहीं हो पाए? ए लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी से भी पे नहीं हो पाए, क्योंकि ए लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी ने कुछ दिया ही नहीं। तो बेटा किसके पास जाना पड़ेगा? बी लिस्ट के पास। बी लिस्ट आप लोग समझते हो कौन है, अब तक आप समझते हो। The following are the detail of the certain transfers which took place in 2011 and 12. अब कुछ शेयर, क्योंकि वो बोल रहा है ना तो असेट से पे हो पाया ना ए लिस्ट से कुछ मिला, तो कुछ लोगों की इन्होंने ट्रांसफर लिस्ट निकाली कि किन किन लोगों ने शेयर कब कब बेचे थे। तो बेटा <clears throat> जब लिस्ट निकाली तो इनको पता चला मिस्टर एक्स जिनके पास इतने शेयर थे, इस डेट पर शेयर ट्रांसफर करके बाहर निकल गए। उस दिन कंपनी के ये लाइबिलिटी कितनी थी? 4000 आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी। ए इतने शेयर होल्डर था, ये इतनी इस डेट को बाहर निकल गया, उस दिन कंपनी की लाइबिलिटी ये थी। ऐसे ही इनकी डिटेल्स दे रखी है, ठीक है ना, और ये लाइबिलिटी दे रखी है। All the shares were rupees ten each and six paid up. बेटा अगर ये ten each ten paid up होता तो बी लिस्ट का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं बनता। Six paid up, ignoring expense and remuneration to the liquidator. आप भूल जाओ जो आदमी मेहनत कर रहा है उसको कुछ देना है, भूल जाओ आप। Show the amount to be realise from the various person listed above. ये जो वेरियस पर्सन हैं लिस्टेड अबो, इनसे कितना कितना मिल सकता है बेटा, इन्हीं को क्या कहते हैं हम? B list contributory. मुझे बताओ बच्चों, बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी की कैलकुलेशन मैं जो करने जा रहा हूं उसमें X A B C D में से कौन शामिल नहीं होगा? एक्स, वेरी गुड बेटा, एक्स शामिल नहीं होगा। रीजन, बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी हम लोग समझ चुके अब तक उनकी सेकेंडरी लाइबिलिटी होती है। तो बेटा सेकेंडरी लाइबिलिटी की बात चल रही है, ए लिस्ट से पैसा नहीं मिला। दूसरा, दूसरी कंडीशन क्या थी? जिन्होंने लास्ट ट्वेल्व मंथ में शेयर ट्रांसफर किए हो, तो बेटा डेट ऑफ लिक्विडेशन सेकेंड अप्रैल है, सेकेंड, सेकेंड अप्रैल 2012, तो मुझे एक साल पहले जाना होगा सेकेंड अप्रैल 2011। इस ब्रैकेट में जिसने शेयर ट्रांसफर किए उनको पकड़ना पड़ेगा। तो देखो एक्स तो कब ट्रांसफर कर चुका? फर्स्ट मार्च, यानी सेकेंड अप्रैल से पहले। तो लॉ बोलता है इसने कोई भी गड़बड़ नहीं की, ये तो बिफोर ट्वेल्व मंथ वाली केस है, हटाओ इसे।
इन्होंने फर्स्ट में फर्स्ट जुलाई, तो बेटा इन लोगों ने गड़बड़ की है, इनको पकड़ना पड़ेगा। एक बात सारे बच्चों को बिल्कुल क्लियर हो गया, एक्स नहीं आएगा सर कैलकुलेशन में, तो हम एक्स के पास जाएंगे भी नहीं बच्चों। एक बात। दूसरी बात जो समझना, क्रेडिटर्स रिमेनिंग अनपेड, बेटा ये बोल रहा है certain creditor could not be received payment. मुझे सेकेंड अप्रैल को, सारे बच्चे अगर बात को ढंग से सुन रहे हैं और समझ रहे हैं तो मुझे बताओ सेकेंड अप्रैल को, इसमें लिखूं कैसे मैं, इस पर लिखना है मुझे। अगर सारे बच्चे बात समझ रहे हैं तो आप ये बताओ सेकेंड अप्रैल को ये बोल रहा है certain creditor could not received payment, वो क्रेडिटर कितने थे, क्रेडिटर का अमाउंट बता सकता है बेटा कोई, वो क्रेडिटर का अमाउंट कितना है? सेकेंड अप्रैल को जो अनपेड क्रेडिटर है उनका अमाउंट कितना है, कोई बता सकता है बेटा? यस और नो लिख दो, अगर नहीं, नो सर नो सर ये लिख दो फटाफट। एक भी बच्चा नहीं आइडिया लगा पाया बेटा। ऑडियो वीडियो तो क्लियर है ना, क्या हुआ, क्लास तो क्लियर है ना बेटा? रोहित, सिद्धार्थ, आर्यन, इतना टाइम कितना बेटा? Thirty five thousand. No Aryan. चलो मैं बताता हूँ, कोई बेटा आइडिया ही नहीं लगा रहा ना, कोई नो लिख रहा, एक ने आइडिया लगाया वो गलत। जब तक बताओगे नहीं, या तो नो लिखो, मैं आगे चलूंगा ही नहीं। विनीता थर्टी वन थाउजेंड, बेटा कहां से निकाल रहे हो आप? आर्यन, विनीता, अर्पित नो। ठीक है बच्चों, चलो मैं बताता हूं। Sarika no, no idea, very good बेटा। Nine thousand five hundred, nine thousand five hundred. अब आइडिया लगाओ, दो मिनट दिमाग में सोचो, फिर मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, लिखने की जरूरत नहीं है। सेकेंड अप्रैल को सर्टेन क्रेडिटर आउटस्टैंडिंग, बेटा वो नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड थे, ये रहा ना बेटा, मैंने सामने स्क्रीन पे रख रखा है, सारे बच्चे समझो, क्यूमुलेटिव डेटा दे रखा है ये आपने शायद, मुझे लगता है, अच्छा अब मुझे समझ में आया, विनीता और आर्यन ने शायद इसी को कुछ आइडलाइज किया होगा। <clears throat> एक फैब को है सर, नहीं बेटा रुको रुको, मैंने कहा मैं बता रहा हूं, एक फैब को थोड़ी है, कहां आ गया फर्स्ट फैब? वो बोल रहा है सर्टेन क्रेडिटर अनपेड, ये क्रेडिटर अनपेड थे फर्स्ट। अब इसने इन क्रेडिटर की लिस्ट निकाली, कितने अनपेड थे मैंने आपको बता दिया, नौ हजार पांच सौ के क्रेडिटर अनपेड थे।
ये क्रेडिटर की लिस्ट निकाली गई। ये क्रेडिटर कब कब थे? <clears throat> ये बेटा चार हज़ार के क्रेडिटर वो चले आ रहे हैं जो अभी तक सेटल नहीं हुए। ये क्रेडिटर कब बने थे कंपनी के? फ़र्स्ट मार्च को क्रेडिटर बने थे कंपनी के। जिस दिन एक्स कंपनी छोड़कर गया था, उस दिन की लाइबिलिटी ये थी जो आज तक सेटल नहीं हुई। फिर ए, जिस दिन हमने बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी इनको पकड़ा ना तो हमने क्रेडिटर भी तो निकाले 9500 इन क्रेडिटर की जाँच पड़ताल की गई। ये क्रेडिटर कब कब थे कंपनी के? बेटा, अब समझना, ये इन डेट्स पर मत आओ। इन, इस डेट्स पर कंसिडर मत करो। जो मैं बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुनो। मैंने ये बता दिया, मान लो इस क्वेश्चन नहीं दे दिया आपको 9500 टोटल क्रेडिटर है, जिनका पेमेंट नहीं हो पाया, जिनका पेमेंट नहीं हो पाया, किससे नहीं हो पाया? ना तो असेट के रियलाइजेशन से। ये हटेगा कैसे भैया? ये 9500 मैंने दे दिया, इनका पेमेंट नहीं हो पाया, ना तो असेट के रियलाइजेशन से, ना ए लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी से। हम बी के पास गए। बेटा जब बी की जाँच पड़ताल होती है ना, तब यह भी जाँच पड़ताल होती है कि ये 9500 के क्रेडिटर कब कब थे, ये रिसेंट ही जन्मे या कोई पुराने ही चले आ रहे हैं। तो मोस्टली आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी, आपको आइडिया हमेशा मोस्टली क्या ऑलवेज आपको इंफॉर्मेशन दी जाएगी। जब इन 9500 की जाँच पड़ताल की गई तो पता चला कि इनमें से 4000 का शेयर होल्डर तो ये आउटसाइडर तो कब से चला रहा है क्रेडिटर? फ़र्स्ट मार्च से, जिस दिन एक्स ने अपने शेयर ट्रांसफ़र किए थे, ये अभी तक सेटल नहीं हुआ। फिर 6000 का कहाँ से चला रहा है? जिस दिन ए ने शेयर ट्रांसफ़र किए थे। तो बेटा इस ड्यूरेशन में कितने और बढ़े? 2000 और बढ़े, तभी तो 6000 हुए ये। ये बेटा क्यूमुलेटिव डेटा है, ये तब से ही चले आ रहे हैं, अभी तक सेटल नहीं हुए। ऐसे ही बी ने जब शेयर ट्रांसफ़र किए थे एक जुलाई को, उस दिन ये बढ़ते बढ़ते 1500 और बीच में बढ़ गए, तो प्लस 1500 और बढ़ गए, और ये 6000 ये साढ़े सात हजार हो गए। ये अभी तक ड्यू चल रहे हैं, अभी तक पेमेंट नहीं हुआ। ऐसे ही सो ऑन। तो ये 9500 अभी तक ड्यू चल रहे हैं जिस दिन डी ने शेयर ट्रांसफ़र किए, और आज कंपनी यहाँ लिक्विडेशन में आ गई या अभी तक अनपेड ही है। ये अनपेड कैसे बने? 4000 यहाँ थे, फिर इस डेट पर किसी ने शेयर ट्रांसफ़र किया, क्योंकि आप इनकी मॉनिटरिंग कर रहे हो, तब आपको पता चला इस ड्यूरेशन में 2000 और बढ़ गए थे, फिर 1500 और बढ़ गए थे, फिर 500 और बढ़ गए थे, फिर 1500 और बढ़ गए थे। ऐसे करते करते ये लोग साढ़े नौ हजार हो गए। आज ये साढ़े नौ हजार है, और इन इन डेट्स पर ये क्रेडिटर थे जिस दिन इन लोगों ने शेयर ट्रांसफ़र किए थे। कुछ बात समझ में आई बच्चों? अगर नहीं तो बोलो, मैं दोबारा एक्सप्लेन कर दूँ। वो 9500 इन इन डेट्स पर हमने जब बी लिस्ट की मॉनिटरिंग की तब हमें पता चला। अभी केवल मैं क्वेश्चन ही डिस्कस कर रहा हूँ, आंसर की तो बात ही नहीं कर रहा। Got it Arpit? Yes sir, very good बेटा।
अभी केवल मैं क्वेश्चन को ही डिस्कस कर रहा हूं बेटा, आगे सारे बच्चे बताओ। केवल Aryan, Vinita, yes sir, Dipesh sir एक बार वापस, ठीक है बेटा मैं दोबारा बता देता हूँ, ठीक है, ओके सर, ओके। चलो बेटा दोबारा सुनो। एक बच्चे ने पूछा है सर चार हजार क्यों लेंगे फर्स्ट वाला। बेटा कहाँ ले रहे हैं हम, चार हजार की बात थोड़ी कर रहे हैं हम, चार हजार की, हम नौ हजार पांच सौ अनपेड हैं, हम इन चार हजार की बात थोड़ी कर रहे हैं, ये हम टोटल की बात कर रहे हैं। और पता है अगर लाइबिलिटी आज ड्यू है तो लाइबिलिटी होल्डर को थोड़ी लात मार के भगा दोगे, आप किस पर बर्डन डालोगे? ये नौ हजार पांच सौ में बेटा ये चार हजार भी इन्वॉल्व है, आप एक्स पर ही तो बर्डन नहीं डालोगे, एबीसी से तो मंगवाओगे पैसा, एबीसी को बोलोगे भैया तुम लाके दो, तुम ओनर थे। बात समझ में आ रही है उज्जवल? तो ऐसा नहीं है किसी को इग्नोर थोड़ी करोगे, इसका कोई कसूर थोड़ी है, इसने पहले पुराना पैसा, ये तो उल्टा उल्टा चार हजार वाला तो बहुत एक साल से बैठा है बेचारा फंसा हुआ, इसका तो पेमेंट ही नहीं कर रही थी कंपनी, तो इसका थोड़ी कसूर है। हम केवल बी लिस्ट से एक्स को कंसिडर नहीं करेंगे, हम एक्स की बात कर रहे हैं, लाइबिलिटी तो पूरी सेटल होगी। एक बच्चे ने बोला दोबारा बता दो सर, मैं दोबारा बता देता हूँ, यही है बस इसका सार। अगर ये बात समझ में आ गई तो क्वेश्चन क्लियर है, बस सॉल्यूशन में कोई दिमाग ही नहीं लगाना। बेटा दो अप्रैल को कंपनी बंद हुई, दो अप्रैल को उसने साफ बोल दिया आपको, सेकेंड अप्रैल को उसने साफ बोल दिया कुछ क्रेडिटर्स हैं आउटस्टैंडिंग। तो बात यह कि क्रेडिटर कितने हैं, तो हमेशा ध्यान रखना, अब हमेशा ध्यान रखना आप, ये तो लास्ट में होगा ना, यही आउटस्टैंडिंग होगा, अब इसको भूल जाओ। ये क्रेडिटर थे जो असेट से और लाइबिलिटी से पे नहीं हो पाए, तो ये बी लिस्ट के पास गए। अब बेटा बी लिस्ट से जब पैसा मांगोगे ना, तो ध्यान रखना बी लिस्ट से आप तब तक का ही पैसा मांग सकते हो जिस दिन तक वो कंपनी में शेयर ट्रांसफर नहीं किया था, उससे पहले की लाइबिलिटी के लिए वो जिम्मेदार है। जिस दिन वो शेयर ट्रांसफर करके चला गया ना, उसके बाद की किसी भी लाइबिलिटी के लिए जिम्मेदार नहीं है। आज कंपनी बंद हुई और नौ हजार पांच सौ का पेमेंट नहीं हो पाया, हमने नौ हजार पांच सौ जो लोग थे उनको बुलाया है तो भैया आओ, तुमने कंपनी को पैसा कब दिया था बताओ हमें। तो इन्होंने कहा साहब, उसमें से एक आदमी निकला चार हजार वाला, उसने कहा साहब मैंने तो कंपनी को इतना पुराना पैसा दे रखा है। एक आदमी निकला चार हजार वाला, फिर ये छह हजार, इस ड्यूरेशन में किसी आदमी ने दो हजार और दिए कंपनी को, तो बेटा चार हजार तो इस डेट तक था, वो बोल रहा है साहब मैंने तो कंपनी को एक मार्च को पैसा दिया था। एक बोल रहा है साहब मेरा एक मई से उधार चल रहा है, तो बताओ एक मार्च और एक मई तक कितना हो गया, छह हजार की उधारी। बेटा ये क्यूमुलेटिव डेटा है, फिर हमने इनमें से बुलाया, बताना और, तो एक आदमी और आया, मैंने साहब एक मई से एक जुलाई के बीच में मैंने कंपनी को कितने रुपए दिए थे? डेढ़ हजार रुपए मैंने उधार दिए थे, तो साढ़े सात हजार। हम इन्हीं से पूछ रहे तुमने कब कब कंपनी को पैसा दिया। एक और आया, वो बोला साहब मैंने पांच सौ रुपए और दिए थे इस ड्यूरेशन के बीच में। एक बोला साहब मैंने यहां पर और कंपनी को डेढ़ हजार रुपए दिए थे। तो बेटा ये ऐसे इन लोगों ने इन इन डेट्स पर नौ हजार पांच सौ इस तरह से जो कंपनी आज पे नहीं कर पाई, ठीक है, ये इन इन डेट्स पर कंपनी को पैसा देकर बैठे हैं या इन डेट्स के बीच में कहीं पैसा देकर बैठे हैं। हमने कहा अच्छा तुम लोग इतने पुराना ड्यू चल रहा है तुम्हारा, हम देखते हैं असेट से तो पैसा मिला नहीं, ए लिस्ट से भी पैसा नहीं मिला, ये नौ हजार पांच सौ इनसे हमने पूछा तुम कब कब थे। फिर हम गए बी लिस्ट की जांच पड़ताल करने, बी लिस्ट में ये ये लोग आए, एक्स से हम पैसा मांगेंगे नहीं, नौ हजार पांच सौ में ये चार हजार भी मौजूद है तो एक्स इसके लिए कोई जिम्मेदार नहीं है। हम ए बी सी को पकड़ेंगे। बेटा ए कब तक की लाइबिलिटी के लिए जिम्मेदार है? एक मई जिस दिन उसने शेयर ट्रांसफर किया वहां तक की लाइबिलिटी के लिए वो जिम्मेदार है, उससे बाद की लाइबिलिटी के लिए वो बोलता है कोई मतलब ही नहीं है। बिल्कुल लॉजिकल है। आप किसी ऑर्गेनाइजेशन से छोड़कर चले जाते हो तो उसके बाद आपकी कोई जिम्मेदारी, लेकिन जब तक थे वहां पर हुए किसी भी काम के लिए आपको रेस्पॉन्सिबल ठहराया जा सकता है। ऐसे ही बी फर्स्ट जुलाई तक के लिए जिम्मेदार है, उसके बाद किसी के लिए जिम्मेदार नहीं है। सी जिम्मेदार है, डी जिम्मेदार है। इसीलिए हमें इस तरह का ब्रेक करना होता है इस नौ हजार पांच सौ को। यह क्यूमुलेटिव डेटा है। थोड़ा बहुत आइडिया लगा बेटा, एक बच्चे ने जो पूछा था, बाकी कल और क्लियर होगा जब मैं आपको डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न सिखाऊंगा। आज मैं खाली क्वेश्चन को डिस्कस करता रहा। जिस बच्चे ने पूछा था बेटा जल्दी से बताओ फिर आगे चले। ओके दीपेश, चलो बच्चों आज के लिए इतना, बाकी नहीं भी समझ में आया तो कोई दिक्कत नहीं, मैंने केवल आपको व्यू दिया है। अब जब मैं परसों पेमेंट करके दिखाऊंगा, क्योंकि मैं मैक्सिमम बोल रहा चाहता था आप सुनो, जब मैं पेमेंट करके दिखाऊंगा बिल्कुल क्लियरिटी हो जाएगी, क्योंकि ये जो आपने सुना है ये वहां बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर कर देगा। वहां के लिए इतना बोलना बहुत जरूरी था। परसों जब हम क्वेश्चन करेंगे एकदम साफ समझ में आ जाएगा सब ये हो क्या रहा है। तो आज थोड़ा बहुत भी कंफ्यूजन है तो कोई घबराने की होना भी चाहिए था कंफ्यूजन। कंफ्यूजन नहीं होता तो गड़बड़ होती, कंफ्यूजन है तो बढ़िया बात है, लेकिन क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले ये कहानी आपके लिए सुनना जरूरी था। इस कहानी को जब मैं सॉल्व करूंगा आप प्योरली कनेक्ट कर दोगे। और अब तक तो शायद आपको बातें भी समझ में आ गई होगी, जब मैं रामायण गाता हूं और क्वेश्चन सॉल्व करवाता हूं तो वो रामायण ही कनेक्ट होती है क्वेश्चन से। ठीक है बच्चों।